करिक्रम कुछ बाते हैं कुछ गीत हमारे सभी श्रताओं का इस प्रोग्रेम में हम बहुत-बहुत स्वागत करते हैं श्रताओं आपको लॉगाउन करना है www.facebook.com.vbs मुंबई और जुडिये हमारे इस करिक्रम से सावन का जो ये महिना है बड़ा पावन होता है और इसी के साथ शुरुवात हो जाती है मेलों की हमारे देश का यू कहें कि पूरा जंग निखर कर आता है इन मेलों में छोटे-छोटे स्थानों पर और बड़े प्रमाने पर भी ये मेले जब लगते हैं तो इनका रंग हम सब के चेहरे पर भी साफ नजर आता है और हर कोई बस मेले की ही तरफ जाता है ये मेले जब लगते हैं तो इन में बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं जो पुतिर उल्द्योग का सामान है चोटी चीज़ें या कुछ ऐसे परदान होते हैं जो रंग बिरंगे होते हैं जो हम लेने के लिए किसी खास जगह पर हमें जाना पड़ता है तो ये सारी चीज़ें बड़ी आसानी से मोहिया हो जाती हैं पुरे संस्कृती कह सकते हैं कि अपने में संजोए ये मेले जब लगते हैं तो बड़ी धूम होती है और जब उस जिगह से ये मेले चले जाते हैं तो बस इनकी यादें गह जाती हैं तो कुछ मेलों की यादें आपके संदूक में भी बंद होंगी आज उन्ही यादों से सजा है हमारे ये करिक्रुम कुछ बाते हैं कुछ गीत आपके शेहर में भी कोई न कोई मेला जरूर लगता होगा और जहां तक भारती मेलों की प्रसिद्धी का सवाल है तो दूर दराज यानि विदेशों से भी सहलानी इसे देखने जरूर आते हैं बदरा चाए कि छुमे पर बत हाए रिकजरार बदरिया को चूम के आया सावन चूम के आया सावन चूम के काहे सामने सब के बालम वा तो छेड़े जालम वा काहे सामने सब के बालम वा तो छेड़े जालम वा पिखरा चाए मेरा कचरा पत गई जूम रिख के आया सावन चूम के आया सावन चूम के आपको कलाकार पेचानने हैं शुदौ जाने किस को किस की यादाई के चली पुरवाई जाने किस बिरहन का मन तरसा के पानी बरसा कंगना आए कंगना लाए के घर लाट के आयर पर देश पिदेश वासे घूम के आया सावन जूम के आया सावन चूम के तेरे सहरे के ये लड़िया के सावन चूम के जड़िया तेरे सहरे के ये लड़िया के सावन चूम के जड़िया जड़का जाए मेरा मन वाहए रिका जड़िया पच गई घूम के लड़िया आया सावन जो पावन चित्वन ईश्वर दर्शन जिरा खुशी से डोले जहां सावन का महिना तो होता ही कुछ ऐसा है और सावन के महिने में अगर मेला घूमने की बात हो या मेले लगे हो और वहां जाना हो तो खुशी का आलम तो बस मत पूछी हमारे एक और शोता ने लिखा है कि मेले तिवहर और सव हमारे जीवन का एक अभिन अंग है मेले हमारे जीवन में हर्श, आनंद, उमंग, उल्लास, प्रेम, शान्ति, संतुष्ठी तथा खुश्यों का संचार करते हैं इन मेलों से समाजिक सहयोग, समरस्ता, सौहार्द और भाईचारा बढ़ता है मेले संस्कृतिक रूप से सभी को समरिधि प्रदान करते हैं इसलिए मेले हमारी संस्कृतिके परिचायक होते हैं इन मेलों की प्रिष्ट भूमी आमतौर पर समाजिक मानेताओं देवी देवताओं की पूजा, क्रिशी, प्रिष्ट भूमी, पशू, संस्कृति, धार्मिक, आस्ता, त्योहार या रिदो परिभरतन पर भी आधारित हुआ करती है और आज मेले घूमने जाएंगे कुछ बाते हैं, कुछ गीत के संग तो जहां बिलकुल ऐसा ही है मेले तो घूमेंगे, और हमारी एक और शूता ने लिखा है कि इन दिनों हमारे 36 गड़ के बस्तर अंचल में हरी भरी वाधियां, पहाड, जरने, पूरे शबाब पर हैं और आपने मेले की बात की है, तो हम आपको बताना चाहेंगे कि बस्तर का मेला और यहां का दशेरा विश्व प्रख्यात है, जो लगभग 75 दिनों तक चलता है तो नहीं नहीं जानकारियां जो हैं, वो हमारे शोता भेज रहे हैं, तो क्या ही बात है, बहुत सारे मिले हैं, जो भारत वर्ष में बड़े मानिता प्राप्त हैं, तो आप हमसे जरूर बाटियें अपनी बाते आपको ये कलाकार पहचाननी है खोले दे सैया ओढ़नी पंजबी दिले दारोए ले दे सैया ओढ़नी फिर दिखलाओं मोढ़नी के चाल मैं दिलदारोए ले दे सैया ओढ़नी पंजबी दिले दारोए ले दे सैया ओढ़नी चलू लचक लचक के, जारा मटक मटक के, लट जटक जटक के, चला एड़ी मेड़ी, चला अजी तपा, चला पोड़ी फेरा, बले शेरा हे, मेरी जुक निये, मेरी हीर निये, मेरी मोर निये, चाहे बिक जाए पकड़ी, मेरी चाहे बिक जाए हाल, ले दूँगा कुझो मांगे, एक बार समक के, चला लचक लचक के, जरा मतक मतक के, मुकर में जाना, मुकर में जाना, तुर से कुछ मांगा है पहले बार, ले दे सेया, ओढ़नी, पंजाबी, दिले दार, ले दे सेया, ओढ़नी, मेरी मकरा, मेरी सजड़ा, मेरी बेलिया, ओड़ चंदर्या निकलूदे तो दिल जाएंगे खाप, में क्या सद के, ओड़ चंदर्या निकलूदे तो दिल जाएंगे खाप, जाने किस-किस के सीने पे लोट जाएंगे खाप, पलू लचक लचक के, जारा मटक मटक के, लट जटक जटक के, आहे, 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 इक चुनरी क्या, इक चुनरी क्या, जले दू तुझे को जारा बाजार होएं, ले दे संया होड़नी पंजाबी ले दार होएं, ले दे संया होड़नी बलå ले शेरा बले शेरा होएं, मेरी जुग निगए, मेरी हीर निगए, मेरी मोर निगए ये ले अपनी चुनरी और दे महंजी वाले हाथ मुकड़ा है जो हाथ निभाना जनम जनम का साथ कलो लचक लचक के जर मतक मतक के लट जटक जटक के मेलों में तो जो परिधान मिलते हैं उनकी तो क्या बात ही है और ये थी मदू मती जो बहुत ही प्यारी है और इनकी जो नित कला है इनकी बड़ी ही खूबसुरत है तो आप इनी पर फिल्म आया गया ये गीत आप सुन रहे थे पवितर पापी फिल्म से और हमारे शोताओं ने बिल्कुल ठीक पहचाना है प्रेम धवन की ये रचना थी हमारे एक शोता लेखते हैं कि पारंपरिक मेले भारत में सांस्कृतिक ताने बाने में महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं जो समाजिक आर्थिक और सांस्कृतिक आदान प्रदान के लिए मंच के रूप में कारे करते हैं ये मेले अक्सर सदियों पुरानी परंपराओं और रीते रिवाजों पर आधारित होते हैं दोर-दोर से समधायों को एक साथ लाते हैं एक्ता और सामोहिक उत्सव की भावना को बढ़ावा देते हैं गाउं के मेले महत्वण बाजारों के रूप में काम करते हैं जहां कारीगर, शिल्पकार और व्यापारी अपने उत्पादों का प्रदर्शन करते हैं जिसे आर्थिक लेंदिन और अजीविका के अफसर पैदा होते हैं इसके अत्रिकती ये मेले धार्मिक और अधात्मिक समारों के लिए जिगर प्रदान करते हैं जहां देथियात्री और भक्त देवताओं को शद्धांज ले देने और आशिरवाद लेने के लिए एक साथ आते हैं क्योंकि बहुत सारी ऐसी जगहें हैं जो अधात्मिक जगहें हैं और वहां पर लगते हैं ये मेले इनके धूम बहुत होती है और सावन के महीने से तो ये शुरूर हो जाते हैं शवताओं आपके तरफ कौन सा मेला लगता है आपके शहर में या आपके गाउं में हमें जरूर बताएं या पिर आपके शहर या गाउं से करीब कौन से ऐसी जगह है जहां मेला लगता है और आप अक्सर जाते थे या जाया करते हैं एक और शोता लिखते हैं कि मेले भारती समाज और संस्कृति के प्रतेख हैं दुनिया भर से लोग इन मेलों में भाग लेने के लिया आते हैं चलता है इसकी भवेता देखते ही बनती है एक और हमारी इशोता है उन्होंने लिखा है कि गामों में और शेरों में मेले साल में दो बार एक दो बार लगते हैं किसी खास तिवारों में मेला जरूर लगता है कई तरह की चीज़ें देखने को मिल जाती हैं घर की सजावत की व तो जो चीजे हैं वो सिर्फ हम देखते ही नहीं बलकि इसे खरीदते भी हैं और खरीदना भी चाहिए क्योंकि इसे जो मेले हैं उनकी परंपरा बरकरार रहती है व्यापार को बढ़ावा मिलता है और साथे साथ हमारी संस्कृती भी आगे चलती है कुटे रुद्द्योग की जहां तक चीजे हैं वो हमें जरूर से जरूर खरीदनी चाहिए जुका दिरा जुका दिरा जुका दिरा होर होर जुका गिता दे बड़ेली के बाजार में जुका गिता दे सैया आए ने जुकाई भर में चुरी चुरी जुका दिरा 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 आपको कलाकार और संगीत का रवताने हैं शौताओं घर की छत्ते में खड़ी गली में दिल पर जानी घर की छत्ते में खड़ी गली में दिल पर जानी हस्खे बोलेने चे या अब ने चे आ दिवानी या अबोटी फेक अपनी या छला दे निशानी घर की छत्ते खड़ी खड़ी मैं हुई शुर्म से पानी फिर क्या हुआ? फिर जुमका गीदाजे हम दोनों की इस च्चार में जुमका गीदाजे वजीली के वाजार में जुमका मदन मोहन का संगीत था आपने बिलकुल ठीक लिखा है राजा मेहदेली खा के बोल थे मेरा साया फिल्म का ये गीत आप सुन रहे थे अभी नीतरी साधना पर फिल्म आया गया और अगले नगमे में शुर्थाओ आपको कलाकार बताने हैं गीतकार बताने हैं एक शोता ने लिखा है कि मेले नकिवल मनुरंजन के साधन है अपितो ग्यान वर्धन के साधन भी कहे जाते हैं प्रतिक मेले का इस देश की धार्बिक सांस्कृतिक और समाजिक पराउं से जुड़ा होना इस बात का प्रमान है कि ये मेले किस प्रकार जन मानस में एक आपूर वो उल्लास उमंग और तथा मनुरंजन करते हैं एक और शोता लिखते हैं कि मेला देखे बहुत साल हो गया बच्पन में लकडी के जूले जो उपर जाते हैं फिर नीचे आते हैं उनमें बैठते थे लेकिन नीचे आते वक्त पेट में कुछ-कुछ होता था डर के साथ मज दूले डाल कर जूलते हैं फिर गाते थे हमारे यहां राम नौमी पर मिला लगता था उसमें फिल्म भी आते थी नीचे दरी बिचा कर बैठ कर देखते और गरम जले भी खाकर घर आते एक और शोता लिखते हैं कि सावन का महिना है और आज यह तीज का तिवहर भी है जो हम बड़ी बेसबडी से तीज का इंतजार किया करते थे इस दिन खाने में मेवे के घेवर और नीम के पेड़ पर जूला डाला जाता था परिवार वो अन्यसक्यों के साथ जूला जूलते थे शाम को मेला घुमने तीज की सवारी देखना बहुत अच्छा लगता था लेकिन शौक नहीं रहा आज भी बरसों पहले मेले से लाए हुए कुछ शोपीस मिटी के खिलोने रखे हैं लेकिन इस परंपरा को आगे बढ़ाने के लिए मेला देखने जाना तो बहुत जरूरी है और वहां से चीजों को खरिदना भी जरूरी है पर ले समझन मुझको बोली मेरा रूप जहर की गोली सुन ले दीवानों की दोली कोई नाम ना करे धल के दुपट वातो लट तेरी बिखरे जुख जाए नैन वातो रूप तेरा निखरे धल के दुपट वातो लट तेरी बिखरे जुख जाए नैन वातो रूप तेरा निखरे उपीछे पड़ी है दुनिया सारी बैरन लाप जतन करवारी मैं तू अब चक रही को आरे कोई नाम तो जह अब लो तोचे क्या मेले जाना सारा शहर तेरा दीमाना तेरे रूप तो देखे ताना बढ़ नाम ना करे है अलη कर दो रख बब हाँ रख में प्रादनी बढ़ Candan बन्या में जितां ठे जहाँ प्रे तेखे तान स representing ऑ करे दोपा जयाँ ध ज guest hap है ओक धजर कर एहाँ, और खनिसे ले को ऱजब लोबनों है दुनिया के आख में जवानी मेरी खटके कितनों के दिल है नजनिया में अटके दुनिया के आख में जवानी मेरी खटके कितनों के दिल है नजनिया में अटके जब से साल सोलमा लागा, तेरा अंग अंग है जागा, पीछे हर दिल वाला भागा, कोई काम ना करे अबलो सोच के मेले जाना सारा शेर तेरा दीवाना तेरे रूप देखे खाना बद नाम ना करे आपने बिल्कुल ठीक पहचाना है खंदान फिल्म का ये गीत आप सुन रहे थे नूतन और सुनिल्दत पर फिल्माया हुआ राजिंदर कृष्ण के बोल थे रवी का संगीत था शोटा और अगले गीत में आपको कलाकार बतानी है और हमारे शोटा लिखते हैं कि हमारे गाउं में घर के बिल्कुल नजदीक मेला लगा करता था बच्पन में उसी का इंतजार रहता था हर साल छोटे छोटे बरतन गुडिया और रंग पिरंगी चूडियां और बहुत उपर तक पहुंचता था जूला मतलब जूले के लिए शायद इन्होंने लिखा है और वो सावन में गोकलाश्ट में कम मेला तो वो यादें लेकर आता है जहां हमने पापा ममी के साथ तस्वीरें जो खिचाई थी बड़ी हसी आती है अब वो देखकर क्योंकि पहली बार बहुत ज्यादा फोकस लाइट्स का सामना हुआ था तब आखें और मू ऐसा बन गया था जो फोटो में क्लिक हो गया जी हां फोटो भी खिचती थी मेलों में और एक और शूता ने लिखा है कि कुछ बात है कुछ गीत के सभी शूता मि करते हैं और खास बात यह है कि लोगों से मिलना जूलना होता है शेरों में भी मेले लगते हैं लेकिन वहां उन्हें प्रदर्शनी कहा जाता है स्वरूप एक जैसा ही होता है लगभग इनका कहने का मतलब है एक और हमारे शूता ने लिखा है कि मेले से मेरी बच्पन की जा की गाड़ी जूला लगते थे और बहुत सारे खिलोनों के स्टॉल कपरों के स्टॉल लगते थे वहां से कुछ लेने के चकर में हम लोग नहीं पढ़ते थे बस मेला घूमना खिलोने और मेले के सैर करना चटपटा कुछ खाना यही यादे हैं इनकी एक और शोता ने लिख अगरम गाजर का हलवा चार तारी खाने में बड़ा मज़ा आता है ठैंट के मौसम में लोगों के पास काम काम होता है और काम काम करना भी चाहते हैं इसलिए ऐसे मौसम में लोग मेले का आनूद लेते हैं तो खाने पीने की जहां तक बात है तो अनरसे की गोली जो मेलों मे बित्ती है और उसका स्वाद तो बड़ा ही अलग होता है हाई शर्माऊ हाई शर्माऊ हाई शर्माऊ हाई शर्माऊ किसी को बताऊ ऐसे कैसे मैं सुनाऊ सब को अपनी प्रेम कहानिया अपनी प्रेम कहानिया जालमाऊ कि जालमाऊ कि हाई तीन निशानिया हाई शर्माऊ किसी किसी को बताऊ ऐसे कैसे मैं सुनाऊ सब को अपनी प्रेम कहानिया अपनी प्रेम कहानिया । । । । । अहली में शानी मैं हूँ जिसकी देवानी है पहली में शानी मैं हूँ जिसकी देवानी है रुत जैसे तू पानी है ऐसे उसके जवानी है मसा नी पुसके आगे, फी फी नागे, आए सब के जवानिया आए शर्मों किस किस को बताउं, ऐस कैस मैं सुनाउं सब को अपनी प्रेम पहानिया, अपनी प्रेम पहानिया अपनी प्रेम पहानिया कुरता है नीला, रंग पगड़ी का पीला कुरता है नीला, रंग पगड़ी का पीला रूप उसका कटिला ऐसा है वो छबिला रंग पगड़ी का पीला रंग पगड़ी का पीला आसका का का पीला रंग पुर्ण focalीव सकас दाव दाकी मावड़ी का आखों को मीचे, देखो सासों को खीचे आखों को मीचे, देखो सासों को खीचे वहाँ पीबल के नीचे है, मेले में सबसे पीचे खड़ा है नीज उड़ाए, चेंचुराए एकर भी मानिया है शर्माओं किस किस को बताओं ऐसे कैस मैं सुनाओं सबको अपनी प्रें पहानिया अपनी प्रें पहानिया बालमा के, जालमा के तीन निशानिया है शर्माओं किस किस को बताओं ऐसे कैस मैं सुनाओं सबको यह जो प्यारी सी अभी नेत्री है शौताओं यह हैं लक्षमी चाया बेहद खुबसूरत अभी नेत्री थी और नत्यांगना तो कमाल की वह जब की थी तो आप सुन रहे थे ये गीत मेरा गाओं मेरा देश इस फिलिम से तामंगेशकर की आवाज थी आंद्वक्षी का लिख था इस गीत की डीटियल आपने बिल्कुल ठीक लिखी है और अगले गीत में शौताओं आपको गीत कार बताने हैं और कला कार बहचानने हैं हमारी शौता लिखते हैं कि मेले में सब कुछ मिलता है हमारी संस्कृति सभितारी तेरिवार्ज यही तो भारत है सावन के जूले लगाए जाते हैं जूले में जूलना मुझे पसंद नहीं है फिर भी जूला देखकर मन को अच्छा लगता है अब तो कुछ खास जगे पर ही शायद मेले लगते हैं सावन के मेले का अनन्द लेंगे आज विवत भारती पर एक और शौता लिखते हैं कि सावन का मेला एक आ लीला में बच्चों संग विजय दश्मी के मेले का एक अच्छा सा अलग ही रंग हुआ करता है लेकिन अब शेहरों में इतनी भीड है कि प्राय हर चौरा है कि बात इन्होंने कहीं कि बड़ी भीड भारा रहती है और करियर का भी कुछ इस तरह से इन्होंने लिखा है कि ल और थी सुहावने होते हैं एक दिंचर्या में कहते हैं कि एक परिवर्तन सा आता है और बहुत अगर संस्कृती के बात करें तो हमारी एक पुरातन संस्कृती है जिसे आगे बढ़ाना और संजोए रखना ये तो हम सब की जिम्मेदारी है और एक और शोता ने लिखा है कि स सावन शुरू हो गया है सावन के जूले पड़े गौरी जी तुझे पलक के नीचे खड़े सावन का महिना धार में कुछ सबों का मौसम है सुमवार को शिवजी के पूजा होती है शिवजी को जो पंचवरत अभी शेक होता है वो होता है मंगलवार को मंगलगवारी की पू होती है और नाग पंचमी रक्षा बंधन श्रीक्रिश्न जन्माश्टमी का उत्सव होता है और कुछ एक गीत गुविंदा आला रे और मत्की समाल ब्रिजपाला ऐसे गुविंदा गीत गुंचते हैं इस तरह पूरा महीना हर्श वल्लास मनाते हैं और के वी के जी जो एक प् एक एक्ता और सामाजिक संबंदों को भी बनस्बूत बनाते हैं इन मेलों में लोग विविन शित्रों से एकत्रित होते हैं जो सांस्कृतिक विवित्ता और सामाजिक सौहर्द को बढ़ावा देते हैं इन मेलों के माध्यम से इस्थानी कलाकारों शिल्पकारों और अतलाब पहुँचता है ऐसा इनका मनना है और हो भी क्यों ना अगले गीत में आप पहचाने का लगार गीतकार एक पर देसी मेरा दिल ले गया जाते जाते मिखा मिखा हम दे गया एक पर देसी मेरा दिल ले गया जाते जाते मिखा मिखा हम दे गया कौन पर देसी तेरा दिल ले गया मोटी मोटी अक्थियों में आंसु दे गया मेरे पर देसी तेरा दिल ले गया मोटी मोटी अक्थियों में आंसु दे गया मेरे पर देसी यख यही है निशानी अपकी अग्र और की शिशे के जवानी मेरे पर देसी तेरा दिल ले गया मोटी मोटी अक्थियों में आंसु दे गया ओए कौन पर देशी थेरा दिल ले गया मोटी मोटी अक्षियों में हाँसु दे गया जूंड रहे तुझे लाखों दिल वाले कर दे ओ गोरी जड़ा आँखों से उजाले जूंड रहे तुझे लाखों दिल वाले कर दे ओ गोरी जड़ा आँखों से उजाले आँखों का उजाला परदी से ले गया जाती जाती मिठा मिठा घुम दे गया जौन पर देशी थेरा दिल ले गया मोटी मोटी अखियों में अंसु दे गया उसको बुला दो सामने ला दो क्या मुझे दोगी जो तुमसे मिला दो उसको बुला दो सामने ला दो क्या मुझे दोगी जो तुमसे मिला दो जो भी मेरे पास था वो सब ले गया जते जते मिठा मिठा घम दे गया कौन पर देशी तेरा दिल ले गया मोटी मोटी अखियों में अंसु दे गया एक उपर देती मेरा दिल ले गया जाते जाते मिठा मिठा हम दे गया जीवन संस्कृति का परिचायक हैं भारत में सामानित मेले तिवहार पर या तो फिर मौसम बदलने के उत्सव के दोरान लगते हैं पुश्कर मेला अजमेर मेला और सुरजकुंड मेला भारत में कुछ मशूर मेले में से है दार्मिक मेलों में कुंभ मेले का नाम अग्रनी रूप से लिया जाता है राजस्थान का तीज मेला भी काफी प्रसिद्य है कह सकते हैं कि ये मेले लोक का पर्व हैं जिन्मन का उत्सव हैं जूले, चकरिया, चाठ और जलेबी के दृष मेले में सर्वत्र दिखाई देते हैं कुछ मेलों में पश्वों का क्राय विक्रे होता है ऐसे मेले देखने में बहुत अद्भुत होते हैं जिहां अद्भुत भी हैं ये मेले और बड़े पुरातन भी हैं पुश्कर का मेला जो है वो बहुत माने रखता है और सोनपूर का मेला और हमारी एक और सोता लिखते हैं कि हमारे शहर में सुमवारी का मेला बड़ा ही मशूर था साल भर इस मेले का लोग इंतिजार करते थे अन्य कई प्रांतों के सामान इस मेले में धिखाई पड़ते थे विगत कुछ सालों में न तो हमारे शहर में अब मिला लगता है और नहीं मुझे कहीं पेड़ों पर जूले डाले हुए दिखाई देते हैं मेले अब भी कमेशिल हो गए हैं जिसमें ब्रैंडड समानों की भरमा रहती है सावन, मिलन, हर्याली सावन, हर्याली तीज ये सब खूब मनाया जाता है सभी होटलों में भी आजकल जाते हैं हरे रंग के परिधान में सजीवे मेलाएं नजर आती है और डीजे पर निर्ट करती है गाना गाती है खुशनमा महौल रहता है तो समय तो बदलता रहता है और आगे लिखती है कि खुशनमा महौल रहता है और लजीज विंजनों का भी लुथ उठाते हैं एक और शोता ने लिखा है कि बच्पन का मेला याद आता है हर सावन सुमवार महादेव मंदिर में जूले लगते थे कुछाट के थेले लगते थे खिलोन में की दुकान हुआ करती थी हम अपनी माँ और दीदी के साथ जाया करते थे स्कूल भी सबी सुमवार आधे समय ही लगता था सुबर से दिमाग में बस मेला घूमने लगता था शारी के बाद तिसनी लैंड मेला भी घूमा है पर एक बार मेरी बेटी ने मुझे एक जूले में बिठा लिया अपने साथ बहुत ही खतरनाक तरह से वो घूम रहा था उस दिन से फिर कभी नहीं गई तो ऐसा तो है शुता हो कि कुछ साथधानिया भी जरूर बरतनी पड़ती है मेलों में और खासकर छोड़े बच्चों को लेकर दुनिया का मेला मेले में लड़की लड़की अकेली शनो ना उसका जाल उसके गुलाबी जाल उसकी शराबी अबाबो अलाला सब को सला उसका दुनिया का मेला मेले में लड़की लड़की अकेली शनो ना उसका तौबाओ मेरी तौबाओ गरते हैं सब इशारे तौबाओ मेरी तौबाओ किसी तरफो देखे आशिक है उसके सारे किसी तरफो देखे तौबाओ मेरी तौबाओ मेरी तौबाओ मेरी तौबाओ किस जिएक जिएक हैं सित्ची तौबाओ योड़की तरफो द दौबाओ कंशली तौबाओ मेरी तौच जौ़की तौफो दौपका मेरी तौद जौबाओ कि फं। आपा में हर किसी की जटने लगी है रातेरे आपा में हर किसी की पानी उसकी उड़ाएं चैन उसमाच उराएं आज कर शहर में है चर जाएं आपसका दुनिया का मेला मेले में लड़की लड़की अके लिशन हो नाम उसका जाल उसके गुलाविच जाल उसकी शराविच ओ पापू अलाला सब को सलाम उसका दुनिया का मेला मेले में लड़की लड़की अके लिशन हो नाम उसका हमारे एक शोता ने कुम्भ मेले की बात करी कि सबसे प्राचीन और सबसे बड़ा मेला है जो 12 साल में भारत के चार अलग अलग शेरों हरिद्वार इलावाद नासिक और जैन की पवितर नदियां शुपरा गुदावरी गंगा और यमना के तट पर आयो जित किया जाता है जहां 12 साल में भी और 6 साल में भी आता है ये जिसे अर्द कुम्भ कहते हैं और आगे लिखते हैं कि इस मेले को परियाग राज के नाम से भी जाना जाता है कुम्भ के मेले में जो वक्त होते हैं उनकी भीड देखने को मिलती है पावितर नदियों में स्नान करने के लिए सब जमा होते हैं और लगभग 2000 वर्षों से इसे आज़ित किया जा रहा है इस मेले की सबसे खास बात जो है यहां पर जो श्रदालू आते हैं जो पुजारी आते हैं उनके बारे में और आस था कि जहां तक बात है उसे भी जुड़ा हुआ यह मेला होता है और परेट पवित्र मेले का दर्शन करने के लिए भी आते हैं जहां तक कुम मेले की बात है तो यह तो विश्व प्रजित दहश होता हुआ और सावन मास के महीने में यह हमारे एक और शोता लिखे हैं सावन माच् Evening महिने में भारती सभयता में एक महतंपून और प्रयोजन अफसर होता है जिसे सावन मिला के रूप में जाना जाता है सावन मिला एक आकरशक और मनुहारी आयोजन है जो भारती संस्कृति की धार्मेटा परंपरा और सद्भावना का प्रतीक है ये मिला एक समाजिक और सांस्कुतिक महोत्सव की रूप में भी महत्वपून है इसमें लोग अपने परिवार के साथ मिलते हैं मरंजन का आनंद लेते हैं और अपनी भाशा, धर्म और परमपराओं को समर्पित करते हैं ये मिले बड़े छोटे शेहरों में अलग अलग नामों से जो है वो अलग नामों से मनाया जाता है लेकिन इनका उद्देश एक ही होता है जो धार मिकता है, समजिक समरस्ता है और भावनाओं को सबको मतलब लोगों को एक साथ जोड़ना और ऐसे ही एक और नका आपको सुनवाते हैं जो हमने मेले में फिल्माए गए जो गीत हैं आज वो हम आपको सुनवा रही हैं, आप अदाकार बताएं जबसे दिल में तेरी तस्वीर बनी है यो लगता है जैसे तकदीर बनी है जबसे तू इस दिल का महमान हुआ है जीवन में खुशियों का सामान भुआ है जितनी दूर नजर मैं डानों जारों और बहार है हाई रे हाई यही जजबात रहे दिन रात तो फिर क्या बात मेरी जाबले हो बले तेरे घर शेहनाई जिस रात बजेगी तेरी मेरी जोडी क्या खुब सजेगी हाई पूरे होंगे दिल के अर्मान हमारे आचल में भर लेंगे हम चांद सितारे तेरे आगे चांद सितारे ओ गोरी क्या चीज़ है हाई रे हाई यही जजबात रहे दिन रात तो फिर क्या बात मेरी जाबले बले होई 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 तेटी सूरत प्यारी अर्ज भी देखे सच कहता हूँ अपना इमान की खोदे तेरी आखों में भी अर्वो जादू है जब से आख मिली है जुबे खादू है खुद को ठोकर तुझ को पाया क्या मेरी तकदीर है आपने ठीक फरमाया है काश्मीर के गली फिल्म का ये गीत था शमराल टागोर और शमी कपूर पर फिल्म आया गया और SGB हरी के लिखे गीतों के तर्स बनाई थी ओपी नगीर ने अगले गीत में शोदाओं आपको गीत कार और संगीत कार बताने है हमारे एक शोदा ने लिखा है कि मेले की धूम फिल्मों में भी खूब दिखती है सावन के मेने का मेले मेलों में जूलों चछत्रियों और चाय पकूरों के उनका बहुत गहरा नाता है और वैसे तो बारों मेन का मेला हमारे विविद भारती में लगने लगा है रोज एक बज़े से दो बज़े तक फिर तीन से चार फिर साड़े नो से दस बज़े तक जहां बहुत सारे कर्रिक्रम हैं विविद भारती के और आप इने सुन सकते हैं इनका लट फुठा सकते है लगा है कि मिले में छोटे थे बच्चे तब मिती के चौका बर्तन का सुन्दा सा सेट खरीदा था मेरी बेटी उसे खूब खेला करती थी और बड़ी हो गई है तो फिर हमने किसी को दे दिया और एक और शुदा लिखती है कि कलकता में दुरगा पूजा पर तो पूरे साथ दिन मेले जैसा ही रहता है पूरा शहर खूब सुरत कलात्मक पंदालों में अलग अलग रूप में दीवियों की प्रतिमाएं बस देखते ह बनती है जितने पंदाल घूम लो कम ही लगता है परिवार और मित्रों के साथ सज धज कर घूमना और जगे जगे खाने पीने की जो खुशबू होती है आपका मन मोह लेती है और आप अपने आपको रोक नहीं सकते और खूब छोटी बड़ी चीज़ें गाओं के लोग आक फानों में भी कई तरह के जूले लगते हैं और जूले वाले कुन मिला कर एक मेले का ही सा महल रहता है जिहां और इस्थानी चीजों की जहां तक बातें हैं तो तांत की चीज़ें بھی वहां बहुत मिलती हैं काहे इतना गुमान छोड़िये ये मिला दो दिन का लेगी कितनो की जान छोड़िये ये मिला दो दिन का काहे करता है प्यार छोरवाई मेला दो दिन का कारे करता है प्यार छोरवाई मिला दो दिन का कारे को देखसे गादब Вас game कारे करुए कि भी दीखक्व करदो है इतल नहीं कर मैं करने जैया आघे क्छाननीच अरिस्त दल्याइए ? ऐसके खाले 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 करदेillिसी तक तक राद हे भी था कशिरिया तेरी का तिर खोल के रखा है दिल का तरवाजा मैंया हम नहीं पढ़ने वाले मर्जी है तो आजा बड़ा आया दिल दा छोर्वाई मिला दो दिन का आहे पर दार्ड़ा छोर्वाई मिला दो दिन का जाहे इतना पुमान यो ये ये मिला दो दिन का आपने ठीक पहचाना है फिल्म भरोसा का ये गीद है आशा पारेख और गुरुदत पर फिल्म आया गया एसे बिहारी के बोल है ओपी दियर की तर्स थी शुता और हमारे एक शुता ने लिखा है कि आज है रियाली तीज की बधाई रिसना और सावन के महने में आगवन से ही महन्दी जूली की चुरुआत हो जाती है परंपरागत तरीके से हमारे देश की सथक्री के पहचान है गाउं में तो यह जाता प्रहत रूप से मनाते हैं इसे शेरों में घरों तक सीमित होकर रह जाता है कोई भी तिवहार हो मेले की तो धूम होती ही है बच्चे हों या बड़े मेले जाकर भूम कर खरीदारी कर आन मेहंदी रचाकर आम या नीम के पेड़ में जूला लगाया जाता है और सब महिलाएं मिलकर आनद उठाती है हमारे यहां नदिया जहां वहां मेले का आयूजन ज्यादा होता है हमारे देश की पहचान है यह आपको कलाकार बताने है मत वाली यह दिल क्यों थोड़ा यह दीर का है जोड़ा नजर की कमान से के मर जाओंगा मैं बस मुस्कान से पहले भी तुने एक रोज यह कहा था आओंगी तू ना आई वादा किया था सयाबन के पतरिया चाओंगी तू ना चाही मेरे प्यासे मेरे प्यासे ने ना तर से तू निकली ना घर से कैसे बीती वो राप शुहानी तू सुन ले कहानी यह सारे जहान से के तेरे नैना है चरावई मान से फिर की वाली तू तर फिर आना नहीं फिर जाना तू अपनी चुपान से के तेरे नैना है जरा वई मान से छताव इस गीत के पहले आपने भरोसा फिल्म का घेत सुना था राजान्दु कृष्ण के बोन थे रविका संगीत था और ये संगीत है लक्षम कान पेर अलाल का संजीर कुमार और नाजी महापर फिल्माया गया यह गीत राजा और रंक के फिल्म से आपने बिलकुल ठीक बहचाना है आपकी सबी प्रतिक्रियाओं के लिए सबी कमेंट्स के लिए बहुत बहुत शुक्रिया मैंने किसी रोजगरी हसके सोचा था मैंने किसी रोज गोरी हस के बोलेगी तू ना बॉली मेरी मोहब पर भरी बाते सुन सुन के डोलेगी तू ना डोली ओ सपनों में ओ सपनों में आने वाली रुक जा जाने वाली जाथ जाने वाली बह्या बोली दु़